Welcome to student, this is Awarenow और इस वीडियो का टॉपिक रहेगा tenses. हमारे बारह tenses हैं English Grammar के अंदर, इन सबको इस वीडियो में हम कवर करने जा रहे हैं। इससे पहले मैंने दो वीडियो को अपलोड किया है जो कि हमारे English Grammar से संबंधित है, जिसके अंदर हमने डिस्कस किया है tenses क्या होते हैं, इसके पार्ट्स क्या होते हैं और इसके टाइप्स क्या होते हैं। दूसरे वीडियो में हमने डिस्कस किया वर्ब क्या होती है, कितने प्रकार की होती है, प्राइमरी क्या होती है, मॉडल क्या होती है और मैन क्या होती है। और ये तीसरा वीडियो है इसी सीरीज़ का और इसमें हम tenses के बारे में डिस्कस करेंगे। यदि आपने अभी तक प्रीवियस वीडियोस को नहीं देखा तो काइंडली उन वीडियोस को देखिए, that are very beneficial to you. और सबसे पहला टेंस है हमारा जैसे कि इंडेफिनिट टेंस। इंडेफिनिट के अंदर सबसे पहला आएगा हमारा present indefinite. Indefinite present indefinite के अंदर आप आपके डेली रूटीन या आ, आपके जो रिपीटेड एक्शंस हैं उनके बारे में बात करते हैं। जो हमारे डेली रूटीन्स जैसे कि सुबह को उठना, खाना पीना, ये सारी चीज़ें जो होती हैं उसके बारे में डिस्कस करते हैं। या हमारे रिपीटेड एक्शन है जैसे कि संडे टू संडे हम घूमने जाते हैं, या एवरी ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी हम अपना रिपब्लिक डे सेलिब्रेट करते हैं, दिवाली सेलिब्रेट करते हैं। तो ऐसे काम जो बार बार रिपीट होते रहते हैं। इसके अलावा यूनिवर्सल ट्रूथ जो होता है उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। स्ट्रक्चर और रूल्स मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले आप एक थोड़ा सा इंडेफिनिट के स्ट्रक्चर को आप समझ लीजिए। इसके बाद यदि हम बात करते हैं Past Indefinite Tense के बारे में, तो Past Indefinite Tense के अंदर आप कंप्लीट या फिनिश्ड टास्क जो कि कुछ टाइम पहले या काफ़ी टाइम पहले घटित हुए हो, उन सबको आप पास्ट इंडेफिनिट के अंदर इंक्लूड करते हैं। तीसरा है हमारा future indefinite tense. Future indefinite tense के अंदर आप प्लानिंग फॉर फ्यूचर टास्क, भविष्य के अंदर आप क्या करने वाले हैं, आपके प्लान्स क्या है, ये सारी जितने भी सेंटेंसेस होंगे जो भविष्य के प्लान को इंडिकेट करेंगे, ये आपका Future Indefinite Tense बन जाता है। तो यदि हम अब रूल स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पे प्रेजेंट इंडेफिनिट में और अफर्मेटिव में देखेंगे तो यहाँ पर आप सबसे पहले सब्जेक्ट देखेंगे, फिर मैन वर्ब देखेंगे और फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट देखेंगे। ये मैं आपको प्रीवियस वीडियो में समझा चुका हूँ कि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ आपको सिंगुलर वर्ब का यूज़ करना है, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ आपको प्लूरल वर्ब का यूज़ करना है। सिंगुलर सब्जेक्ट हमारे ही, सी, इट और कोई भी नाउन होती है जो सिंगुलर होगी हमारी, और प्लूरल में हमारा आई, वी, यू और दे होता है। ठीक है, जब हमारे पास सिंगुलर सब्जेक्ट होता है तो आप मैन वर्ब में एस और ई एस को जोड़ देते हैं। एस और ई एस जब आप जोड़ते हैं तो उसके नियम क्या है, ये मैंने वर्ब वाले वीडियो में आपको डिटेल में समझाया हुआ है। यहाँ पे मैं इसको ज़्यादा डिटेल में नहीं समझा पाऊँगा, वीडियो टेंस को फोकस करती है तो मैं उसी पे ज़्यादा फोकस करूँगा।
वीडियो को यदि आपको और डिटेल में या इस टेंस को और डिटेल में समझना है तो प्रीवियस वीडियो का आप जरूर देखें, वर्ब वर्ब वाले, जिसमें मैंने आपको बताया सिंगुलर प्लूरल किस प्रकार से वर्ब को बनाया जाता है और किस प्रकार से सब्जेक्ट के साथ इसका एक कनेक्शन होता है। तो हम समझें, जब हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर होता है तो उसके साथ वर्ब में एस और एस लगता है, और जब हमारा सब्जेक्ट प्लूरल होता है तो उसके साथ हमारे पास वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करना होता है। एग्जाम्पल के तौर पर आप देखेंगे ही गोज टू मार्केट, तो ही हमारा सिंगुलर पर्सन है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो आपने वर्ब में देखा गोज लगाया हुआ है, तो मेन वर्ब में आपने ई एस जोड़ा हुआ है, ठीक है। अब ये ई एस कैसे जोड़ा हुआ है ये आप वर्ब वाले वीडियो में आप देखेंगे, ठीक है। तो अफर्मेटिव सेंटेंस हम बना रहे हैं सब्जेक्ट प्लस, हाँ जी, subject plus main verb plus object, ठीक है। सिंगुलर सब्जेक्ट है तो मेन वर्ब में एस और एस जुड़ जाएगा। यदि हम पास्ट इंडेफिनिट की बात करें तो पास्ट इंडेफिनिट में आप देखते हैं सब्जेक्ट प्लस मेन वर्ब की यहाँ पे सेकंड फॉर्म लगती है और फिर ऑब्जेक्ट लगता है। यहाँ पर मेन वर्ब में एस और ई एस का कोई चक्कर नहीं है। रीज़न ये है कि वर्ब का एक रूल है कि एक बार में आप एक चेंज कर सकते हो, तो यहाँ पे सभी सब्जेक्ट के साथ मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म लगेगी। जैसे कि दे प्रिपेयर्ड दियर बैग, उन्होंने अपना बैग तैयार किया, ठीक है। स्ट्रक्चर की यदि हम बात करते हैं, जैसे यहाँ पे आप अफर्मेटिव की, अब कोई भी अफर्मेटिव किसी भी टेंस का अफर्मेटिव सेंटेंस होता है तो उसमें आप subject, helping verb, main verb और ऑब्जेक्ट यूज़ करते हैं, ठीक है। और आप यहाँ पर प्रेजेंट इंडेफिनिट में आप हेल्पिंग वर्ब यूज़ नहीं करेंगे, do does का आप यूज़ नहीं करेंगे, यहाँ पे सीधा मेन वर्ब एस और ई एस लगा देंगे यदि आवश्यकता पड़ती है तो। पास्ट में सेकंड फॉर्म यूज़ करेंगे। यदि हम Future Indefinite Tense की बात करते हैं तो फ्यूचर में जब आपका सब्जेक्ट I और वी होता है तो वहाँ पे आप सेल का यूज़ करते हैं, बाकी सभी सब्जेक्ट के साथ आप विल का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यदि हम निगेटिव सेंटेंस की बात करते हैं तो निगेटिव सेंटेंस में आप देखते हैं, यदि हम प्रेजेंट इंडेफिनिट का निगेटिव देखते हैं तो आप यहाँ पे do does plus note लगा देते हैं, तो ये आपका निगेटिव सेंटेंस बन जाता है। जैसे कि she does not clean her clothes, वो अपने कपड़े साफ नहीं करती हैं। तो सी हमारा सिंगुलर है और इसके साथ आपने लगाया है डज। डज क्यों लगाया? क्योंकि Present Indefinite Tense की जो हेल्पिंग वर्ब होती है that is do, और हमको पता है कि हमारा जो सब्जेक्ट है वो थर्ड पर्सन सिंगुलर है, इसके लिए एस और एस भी लगाना पड़ेगा। वो कहाँ लगाना पड़ेगा आपको? मेन वर्ब में। तो आप इसको मेन वर्ब में ना लगा करके डायरेक्ट हेल्पिंग वर्ब में लगा देते हैं, इसलिए डू से डज हो जाता है और जो आपका क्लीन्स बनना चाहिए था वो क्लीन्स क्लीन्स ना रह करके फिर क्लीन बन जाता है, ठीक है। इसके बाद है जी हमारा पास्ट इंडेफिनिट का निगेटिव सेंटेंस। तो पास्ट इंडेफिनिट के निगेटिव में आपको क्या यूज़ करना है, डिड का यूज़ करना है, है ना। और जैसे आप डिड का यूज़ करेंगे वहाँ पे आपकी मैन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लग जाएगी, वहाँ पे फिर आपकी सेकंड फॉर्म नहीं लगेगी, फर्स्ट फॉर्म लगेगी। कैसे, जैसे कि आपने यहाँ पे देखा था क्लीन्स नहीं लगा था, मैन वर्ब में ही चेंज कर दिया था, डज हो गया था, ठीक है। तो वैसे ही यहाँ पे डू का जो हमारी हेल्पिंग वर्ब डू है वो चेंज होकर कहाँ चले जाएगी, डिड में चले जाएगा, ठीक है। तो डिड के साथ नोट और चूज लगाएंगे, दैट इज ओके। एक नियम और भी है, नेवर के साथ आप यूज कैसे करेंगे, तो नेवर के लिए आप प्रेजेंट इंडेफिनिट और पास्ट इंडेफिनिट में हेल्पिंग वर्ब का यूज नहीं करते। जैसे कि मान लो यहाँ पे लिखा है she never, she does not clean her clothes, तो यहाँ पे मुझे डज नॉट नहीं नेवर लगाना है, तो फिर सीधा नोट के साथ डज भी हट जाएगा, नेवर अलोन रह जाएगा, ठीक है। ऐसे ही आप यदि पास्ट इंडेफिनिट की बात करते हैं तो फिर यहाँ पे डिड नॉट, नोट हटाना है, नेवर लगाना है, तो जैसे डिड, जैसे नोट हटेगा तो डिड भी हट जाएगा और सेकंड फॉर्म दोबारा फिर क्लीन के साथ मर्ज हो जाएगी, दैट इज क्लीन्ड हो जाएगा, ओके। तो ये बात हुई आपकी। और फिर हम आगे चलते हैं। पास्ट इंडेफिनिट का निगेटिव मैं आपको समझा चुका हूँ, दे नेवर सा, सा सी बनना चाहिए था डिड के साथ, तो डिड नहीं है तो सेकंड फॉर्म लग गई। अब हम फ्यूचर इंडेफिनिट की बात करते हैं जिसका नेगेटिव सेंटेंस बनाना है। सिंपल सी बात है, सब्जेक्ट लगाइए, सब्जेक्ट के बाद विल और सेल लगाइए, सेल आई बी के साथ लगेगा, बाकी सबके साथ विल लगेगा। नोट और नेवर का यूज़ करना है तो हेल्पिंग वर्ब के बाद नोट और नेवर का आप यूज करेंगे। यहाँ पर विल और सेल को नहीं हटा सकते, मतलब हेल्पिंग वर्ब नहीं हटा सकते, जैसे कि हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट और पास्ट इंडेफिनिट में हटाया था, क्योंकि फ्यूचर को इंडेफिनिट, फ्यूचर को इंडिकेट विल और सेल ही करेगा। यदि आप यहाँ से विल और सेल को हटा देंगे तो ये सिंपल आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट बन जाएगा, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि यहाँ पर नोट जो आप यूज़ करेंगे, not without helping verb use नहीं होगा, अकेला यूज नहीं होगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे विल नोट सेल नोट सीधा यूज़ करेंगे। विल सेल के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करेंगे, ये नियम है। जितनी भी मॉडल वर्ब्स होते हैं उनके साथ आप हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं। इसके बाद है जी आपका प्रेजेंट टेंस का। यदि हम प्रेजेंट इंडेफिनिट की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे इंट्रोगेटिव सेंटेंस की बात करेंगे तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस जो होता है उसकी स्टार्टिंग में आप हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं, फिर सब्जेक्ट, मैन वर्ब और ऑब्जेक्ट, ठीक है। यदि आपको डिटेल में समझना है तो मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है टाइप्स ऑफ सेंटेंस करके, आप वहाँ पे आराम से देख सकते हैं, ठीक है। तो आ, पहला हमारा जो इंट्रोगेटिव हुआ वो सिंपल इंट्रोगेटिव, उसमें हेल्पिंग वर्ब डू डज शुरू में आ गया। इसका एग्जाम्पल है does he go to school, क्योंकि ही के साथ डज यूज करते हैं। यदि यहाँ पे सब्जेक्ट चेंज होता है, जैसे यू होता, यू के साथ आप डू यूज करते हो, डू यू गो टू, है ना। इसके बाद आप बात करते हैं पास्ट इन इंडेफिनिट का इंट्रोगेटिव, तो यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब do does थी, यहाँ पे डिड हो जाएगी, बात सेम रहेगी, डिड के साथ भी फर्स्ट फॉर्म का ही आप यूज करेंगे, बाद में आप क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। फ्यूचर इंट्रोगेटिव की यदि हम बात करते हैं, फ्यूचर इंडेफिनिट इंट्रोगेटिव, तो विल सेल बाहर आ जाएगा, बाकी सारी चीज़ें सेम रहेगी। एग्जाम्पल के तौर पर will he go to college, ठीक है। अब ये हमारे तीनों इंडेफिनिट tenses पूरे हो चुके हैं। यदि किसी को कोई डाउट है, क्वेश्चन है, कुछ भी है, आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं कोशिश करूँगा आपके कमेंट का रिप्लाई करने की। अब हम बात करते हैं कंटिन्यूअस tenses के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा कंटिन्यूअस टेंस कौन सा है आपका, सबसे पहले समझते हैं कंटिन्यूअस टेंस होते क्या है। कंटिन्यूअस टेंस में आपको कोई भी वर्क होता है वो प्रोग्रेस में होता है, वो चल रहा होता है, ठीक है। तो कोई भी काम जब प्रोग्रेस में होगा, तो जब आ, कोई काम प्रेजेंट में चल रहा है दैट इज़ प्रेजेंट कंटिन्यूअस, क्योंकि टास्क जो है अभी at this time in progress है, तो that is present continuous. Past continuous हम उस टाइम की बात करेंगे जब कोई काम किसी टाइम पे चल रहा था, इन द प्रोसेस था पास्ट में, दैट इज़ पास्ट कंटिन्यूअस। और फ्यूचर कंटिन्यूअस जब हमारा टास्क प्रोसेस में होगा, चल रहा होगा, लेकिन फ्यूचर में चल रहा होगा, है ना, फ्यूचर के किसी पॉइंट ऑफ टाइम में वो चल रहा होगा, that is future continuous tense, ठीक है। यदि हम हेल्पिंग वर्ब की बात करते हैं तो हेल्पिंग वर्ब में आप प्रेजेंट कंटिन्यूअस में इज एम आर का यूज़ करते हैं, प्लस वर्ब की आईएनजी लगा करके, क्योंकि कंटिन्यूअस tenses के लिए आप वर्ब में आईएनजी लगाते हैं जो कंटिन्यूटी को इंडिकेट करता है। इसके बाद है पास्ट कंटिन्यूअस। पास्ट कंटिन्यूअस में आप वाज वर्ब का यूज़ करेंगे, वर्ब प्लस आईएनजी लगाएंगे। फ्यूचर कंटिन्यूअस में विल बी और शैल बी लगाएंगे। अब यहाँ पे थोड़ा समझना है विल बी और शैल बी, क्योंकि यहाँ पे आपने पहले देखा present continuous, past continuous, is am are was were के बाद तुरंत वर्ब में आईएनजी लगा रहे थे, लेकिन यहाँ पे बी भी जोड़ना पड़ा। बी इसलिए जोड़ना पड़ा, रूल कहता है कि विल और शैल या किसी भी मॉडल वर्ब के बाद आप डायरेक्ट आईएनजी नहीं लगा सकते, और डायरेक्ट आईएनजी किस में लगेगी, मैन वर्ब में। तो मैन वर्ब में आईएनजी लगेगी ही लगेगी क्योंकि कंटिन्यूस टेंस है। तो यदि हम मैन वर्ब में आईएनजी लगा रहे हैं तो विल और शैल के बाद नहीं लगा सकते डायरेक्ट, तो इसके बीच में बी को ऐड कर देते हैं, ठीक है, दैट इज. चलिए इसके बाद यदि हम स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो subject plus helping verb plus main verb plus object, ये आप सबको पता ही है। प्रेजेंट में इज एम आर यूज़ करना है, was were will be shall be. Example की बात करेंगे, they are plucking the flowers, are का यूज़ कर दिया, वर्ब में ऐसे आई एन जी लगा दिया तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस, वाज वर लगाएंगे तो पास्ट कंटिन्यूअस, और विल बी और शैल बी लगाएंगे तो फ्यूचर कंटिन्यूअस। ये आप यहाँ से पोज करके और आप आराम से समझ सकते हैं। नेगेटिव की बात करेंगे तो is not, am not, are not, was not, were not, will not be. यहाँ पे थोड़ा समझिएगा, विल बी और शैल बी, इन दोनों के बीच में नॉट या नेवर आएगा। समझ में आ रहा है? Will not, shall not direct आएगा। ऐसे कुछ बच्चे गलती कर देते हैं कि will be not, shall be not, ऐसा नहीं करना है। Will be और शैल बी, इन दोनों के बीच में या तो नॉट आएगा या नेवर आएगा, जिसकी भी रिक्वायरमेंट है। ठीक है, तो एग्जाम्पल देखेंगे, Ravi is not charging his mobile, तो is not है ना हेल्पिंग वर्ब के डायरेक्ट बाद, वाज नॉट और will not be charging. तो इस तरीके से चीज़ें बनती हैं। इसके बाद यदि हम इंट्रोगेटिव की बात करते हैं, इंट्रोगेटिव की नॉर्मल स्ट्रक्चर वही होती है, शुरू में हेल्पिंग वर्ब आएगी। हेल्पिंग वर्ब आपको पता ही है, is M R, was were और will be shall be. यहाँ पे फिर से मैं आपको याद दिलाऊंगा कि हमको जब इंट्रोगेटिव बनाना है तो केवल हमें विल और शैल को बाहर निकालना है, बी को बाहर नहीं निकालना है। बी कहाँ रहेगी? सब्जेक्ट के बाद ही रहेगी। ठीक है, क्योंकि हमारी जो मेन हेल्पिंग वर्ब है ना वो विल और शैल है, बी नहीं है। बी को हमने यहाँ पर अपने स्ट्रक्चर को मेंटेन करने के लिए यूज किया है सिर्फ, उसको आप मेन हेल्पिंग वर्ब में इंक्लूड नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो मेन हेल्पिंग वर्ब आपकी आ, यही है विल और शैल। इस कोई डाउट है डेफिनेटली कमेंट कीजिएगा। इसके बाद हम बात करते हैं परफेक्ट टेंस के बारे में। परफेक्ट टेंस की जब हम बात करते हैं तो परफेक्ट टेंस में कोई भी परफेक्ट टेंस हो जाए, दैट जैसे इस present perfect, past perfect, future perfect, whatever. इनकी खास बात ये होती है कि ये किसी भी कंप्लीट टास्क को शो करते हैं, है ना, सो फिनिश्ड। तो कोई भी फिनिश्ड और कंप्लीटेड टास्क होता है उसको हम परफेक्ट टेंस के अंदर इंक्लूड करते हैं, है ना। यदि हम बात करते हैं कि जैसे प्रेजेंट परफेक्ट है, प्रेजेंट परफेक्ट शो करेगा, बात नहीं करना बेटा, चुप हो जाओ। तो प्रेजेंट परफेक्ट शो करेगा कि काम जो है ना रिसेंटली कंप्लीट हुआ है, अभी अभी कंप्लीट हुआ है। प्रेजेंट का मतलब अभी, है ना, हाल फिलहाल में, रिसेंटली। तो ये हो गया। पास्ट परफेक्ट की जब हम बात करेंगे तो पास्ट परफेक्ट में हम उस टाइम की बात करेंगे जब कोई काम, पास्ट परफेक्ट का मतलब होगा कि कोई भी काम जो होता है जो कुछ टाइम पहले या काफ़ी टाइम पहले, कुछ टाइम इन द सेंस की यदि हाल फिलहाल में हुआ है, अभी हुआ है पाँच सात दस मिनट पहले, दैट इज़ प्रेजेंट. और कुछ टाइम से इन द सेंस की एक घंटा हो गया, दो घंटा हो गया, दस घंटे हो गए, कई दिन हो गए, कई साल हो गए, पास्ट होता है। तो जब कोई ऐसा टास्क होता है, कोई ऐसा काम होता है जो कि पास्ट से संबंधित है, है ना, जैसे कि कल मैं दिल्ली गया था, ये एक एग्जाम्पल है। अब दिल्ली जाने से पहले मैंने कुछ प्रिपरेशन की होगी, तो पास्ट परफेक्ट को पास्ट ऑफ द पास्ट कहा जाता है। जब हम किसी पास्ट एक्टिविटी को देखते हैं और उस पास्ट एक्टिविटी को बेस बना करके उससे पहले वाले टास्क की हम बात करते हैं, दैट इज पास्ट परफेक्ट. ठीक है, ये आपके दिमाग में बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए। Past of the past, past का भी जो पास्ट होता है दैट इज पास्ट परफेक्ट.
जब आप फ्यूचर परफेक्ट के बारे में बात करते हैं तो फ्यूचर परफेक्ट के अंदर आप उस पॉइंट ऑफ टाइम की बात करेंगे जिसमें आ, कोई काम फ्यूचर में जा कर के कंप्लीट हो जाएगा। जैसे कि आप दस मिनट बाद ये वीडियो देख चुके होंगे, है ना, या आप जिस भी क्लास में पढ़ते होंगे अपने आने वाले दो तीन साल में या एक साल में जो भी उसकी ड्यूरेशन होगी उस काम को पूरा कर चुके होंगे, है ना। तो जब फ्यूचर में कोई काम पूरा हो लिया होगा उस पॉइंट ऑफ टाइम की हम बात करेंगे, that is future perfect tense, है ना। एग्जाम्पल के तौर पर हम यहाँ पे बात करते हैं, they have not attacked on him, उन्होंने उस पर अटैक अभी तक नहीं किया है ना, अभी नहीं किया है। करंटली हम बात करेंगे, जब हम प्रेजेंट परफेक्ट की बात करेंगे तो यहाँ पे आप हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे, हैज और हैव। अब ये हैज हैव कहाँ से निकल कर गया है इसको आपको वर्ब वाले वीडियो में देखना पड़ेगा। यहाँ पे हम सिर्फ डायरेक्ट टेंस के बारे में बात करेंगे, ठीक है जी। तो हैज लगेगा ही सी इट और किसी भी नाउन, सिंगुलर नाउन के साथ, बाकी सब के साथ आप हैव लगाएंगे, ठीक है। जो आप हैज होता है आपका, ये आपका हैव में एस और ई एस जोड़ करके हैज बनता है। और चूंकि आपको पता होना चाहिए कि जब हमारे सिंगुलर सब्जेक्ट होते हैं तो उनके साथ जो भी वर्ब लगेगी वो भी सिंगुलर होने चाहिए, ठीक है जी। तो they have not attacked on him, तो उन्होंने अटैक नहीं किया है। They had not attacked on him, उन्होंने अटैक नहीं किया था, या तब तब तक वो उन्होंने अटैक नहीं कर लिया था, है ना। मतलब किसी ने किसी को ऑर्डर दिया था कि तुमने अटैक किया या नहीं किया, ऑर्डर देने तक उन्होंने अटैक नहीं किया था, ठीक है। इसके बाद है दे विल नॉट, यहाँ पे हैव यूज़ करेगा, बच्चे ने शायद छोड़ दिया है, है ना, तो ये हैव का यूज होगा। They will not have attacked on him, उन्होंने अटैक नहीं किया होगा, है ना, फ्यूचर में कोई काम कंप्लीट नहीं हुआ होगा, ठीक है। दैट इज, जब आप नेगेटिव की बात करते हैं तो ये नोट लग जाएगा। इंट्रोगेटिव की बात करते हैं, जो भी इनके हेल्पिंग वर्ब है, जैसे कि यहाँ पे हैव हैज बाहर आ जाएगा, हैड बाहर आ जाएगा, विल बाहर आ जाएगा, है ना। या आपका डबल इंट्रोगेटिव है तो यहाँ पे डब्ल्यू एच वर्ड वगैरह ये सारी चीज़ें बाहर आ जाएगी। एग्जाम्पल के तौर पर समझेंगे, जैसे कि have they attacked on him, question mark आएगा, ठीक है। Have they attacked on him, क्या उन्होंने अटैक कर लिया है। डब्ल्यू एच वर्ड में why have they attacked on him, W H word बिल्कुल हमारी हेल्पिंग वर्ब से पहले आ जाएगा, उन्होंने अटैक क्यों कर लिया है, है ना। तो this kind of things past में भी सेम रहेगा, डब्ल्यू एच वर्ड तो बदलते नहीं है, वो सेम रहेंगे हर सिचुएशन में। इसके बाद हम बात करते हैं परफेक्ट कंटिन्यूस tenses के बारे में। तो परफेक्ट कंटिन्यूस tenses में आपको यहाँ पे परफेक्ट से सिर्फ इतना मतलब समझना है कि आपकी जो आ, आ, आपको यहाँ पे थर्ड फॉर्म लगाना है, थर्ड फॉर्म लगाना है बीन के लिए, ठीक है। परफेक्ट का मतलब एक थर्ड फॉर्म भी होता है, third form of the verb is perfect tense, ठीक है। कंटिन्यूस का मतलब होता है वर्ब प्लस आईएनजी, तो आपके पास यहाँ पे दो वर्ब होगी, एक थर्ड फॉर्म होगी, एक वर्ब प्लस आईएनजी होगी, प्लस इसके अलावा आपके पास एक ऐसी वर्ब भी होगी जो टेंस को बताएगी। तो प्रेजेंट में जब हम परफेक्ट की बात करेंगे तो परफेक्ट में आपने अभी तक क्या यूज़ किया है, हैज़ हैव यूज़ किया है। तो आपकी जब मैन वर्ब बनेगी तो वो बनेगी पूरा जो सेंटेंस स्ट्रक्चर बनेगी तो सब्जेक्ट प्लस क्या, has have plus been. Been क्यों? क्योंकि परफेक्ट है, परफेक्ट के लिए थर्ड फॉर्म का लगना हैज़ हैव के बाद जरूरी है। This is continuous verb plus I N G, क्योंकि कंटिन्यूस के लिए आईएनजी लगाना जरूरी है। दिस इज, उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट आ जाता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा आइडेंटिफिकेशन के लिए समझ लेना जरूरी है कि परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस की आवश्यकता क्यों पड़ती है, सिंपल कंटिन्यूस से काम क्यों नहीं चल पाता। सिंपल कंटिन्यूस का मतलब होता है जब कोई काम हम जनरली बताते हैं कि काम अभी इन द प्रोसेस है, चल रहा है, लेकिन जब हमारे पास किसी काम को कब से चल रहा है उसका स्टार्टिंग टाइम भी हमको पता होता है, वहाँ पर आप परफेक्ट कंटिन्यूस का यूज करते हैं, हमको स्टार्टिंग टाइम भी पता होता है, ठीक है। तो प्रेजेंट में भी, पास्ट में भी, फ्यूचर में भी कोई काम अभी से चल रहा है, मुझको पता है सुबह से चल रहा है, जैसे मैं कह रहा हूँ कि मैं वीडियो बना रहा हूँ, that is simple present continuous, I am making video. लेकिन यदि मैं ये कहूँ कि मैं पंद्रह मिनट से वीडियो बना रहा हूँ, दस मिनट से वीडियो बना रहा हूँ, तो इसका स्टार्टिंग टाइम मेरे पास है, तो इसका जो स्टार्टिंग टाइम है ये इस टेंस को सिंपल प्रेजेंट से प्रेजेंट परफेक्ट में ले जाएगा, ठीक है। ऐसे ही पास्ट में कोई काम पास्ट में चल रहा था, उसका मुझे स्टार्टिंग टाइम भी पता चल गया, पास्ट परफेक्ट हो गया। कोई काम फ्यूचर में चल रहा होगा, इन द प्रोसेस होगा कोई काम, है ना, जैसे कि आप कल क्लास ले रहे होंगे, तो जब आप नॉर्मली फ्यूचर के बारे में बात करेंगे किसी काम की कंटिन्यूटी के बारे में, तो दैट इज़ फ्यूचर परफेक्ट. लेकिन जब आपको ये पता होगा कि आप कल किस टाइम से क्लास ले रहे होगे, मान लो नौ बजे से दस बजे से, तो जब स्टार्टिंग टाइम आपके पास होता है that is perfect continuous tense, है ना। किसी को डाउट क्वेश्चन एनीवे कमेंट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक बिल्कुल कीजिएगा। चलिए जी, यहाँ पर एक चीज़ आई है जो एक्स्ट्रा जुड़ी है, दैट इज़ टाइम, है ना। सिंपल कॉन्टिन्यूस में और परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में किस चीज़ का फ़र्क है कि हमको सिंपल कॉन्टिन्यूस में टाइम का नहीं पता होता और परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में हमको टाइम का पता होता है कि काम कब से चल रहा है। तो ये टाइम जो होता है दो प्रकार का होता है, है ना। टाइम हैज़ टू काइंड्स। पहला होता है हमारा डेफिनेट टाइम। डेफिनेट बोले तो फिक्स टाइम, जो बदलता नहीं है, जो रोज़ सेम रहता है, ठीक है। जैसे कि एग्जांपल के तौर पर आप मॉर्निंग, मॉर्निंग में होगी, नून, नून में होगा, आफ्टरनून, आफ्टरनून होगा, इवनिंग, इवनिंग में होगी, नाइट, नाइट में होगी, और आपका नौ, नौ बजे बजेगा, दस, दस बजे बजेगा, है ना। इसके अलावा जो फिक्स्ड ओकेज़न होते हैं, जैसे न्यू ईयर फिक्स होता है, न्यू ईयर एक ही तारीख को आएगा, ठीक है, twenty six of January fix होता है, नाइनटीन नाइन्टी सेवन, उन्नीस सौ सत्तानवे फिक्स है, है ना। तो ऐसे पॉइंट ऑफ टाइम जो कि डेविएबल नहीं है, जिनमें जो कोई चेंज नहीं, या आपके पास क्लियर आइडिया होता है कि टाइम की, टाइम का मतलब क्या, जब आपके पास इसका क्लियर आंसर होता है, दैट इज़ डेफिनेट टाइम। तो उस टाइम को जब आप यहाँ पे यूज़ करेंगे तो उस टाइम को यूज़ करने से पहले आप सिंस का यूज़ करेंगे। किसका यूज़ करेंगे? सिंस का। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस की बात कर रहा हूँ मैं अभी, है ना। पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस की मैं आगे बात करूँगा। अभी हम बात करेंगे परफेक्ट, सिंपल परफेक्ट कंटिन्यूअस। इसके अलावा दूसरे प्रकार का जो टाइम होता है दैट इज़ इंडेफिनिट, जिसके बारे में आपको आइडिया होता है लेकिन क्लियर आइडिया नहीं होता, कोई क्लैरिटी नहीं होती। जैसे कि मान लो कि uh, मैं वीडियो बना रहा हूँ और दस मिनट से बना रहा हूँ, तो दस मिनट कब से दस minute, you don't have any idea, है ना। जैसे कोई कह रहा है कि भाई मैं यहाँ कई साल से रह रहा हूँ, कई साल मतलब कई साल, तो you don't have your clear answer. जब आपके टाइम को लेकर आपको कोई क्लियरिटी नहीं होती तो वहाँ पर आप यूज़ करते हैं फोर का। क्या यूज़ करते हैं आप? फोर का यूज़ करेंगे टाइम से पहले। क्लियर हुई बात? Good job. तो यदि हम अब स्ट्रक्चर की बात करें तो स्ट्रक्चर में आप देखेंगे कि subject plus has have plus been plus main verb I N G plus object. जैसे एग्जांपल है, Rihan has been playing since morning. Rihan जो है वो सुबह से खेल रहा है। सुबह क्या है? फिक्स, फिक्स के लिए सिंस लगाएंगे। टाइम से पहले क्या लगाया आपने? हाँ, सिंस लगाया। इसके अलावा है Rohan has been playing for many hours. अब यहाँ पर मैनी आवर्स, कई घंटे, अब कई घंटों का मतलब क्या हुआ कुछ नहीं पता। तो इस मैनी आवर्स से पहले आप क्या लगाएंगे? फोर लगाएंगे। यहाँ तक आप समझ चुके होंगे, ठीक है। आगे चलते हैं। जब हम नेगेटिव सेंटेंस की बात करेंगे तो नेगेटिव सेंटेंस में आपको पता है कि आपके हेल्पिंग वर्ब क्या है, हैज और हैव। बीन को हेल्पिंग वर्ब में आप इंक्लूड नहीं कीजिएगा, ये जनरली मोटे मोटे तौर पर कोई भी बता देता है कि हेल्पिंग वर्ब होती है, हेल्पिंग वर्ब नहीं है ये। मैन हेल्पिंग वर्ब तो हैज़ हैव ही है, बाकी बीन जो है हम इसको यूज़ कर रहे हैं अपने सेंटेंस की स्ट्रक्चर को मेंटेन करने के लिए, क्योंकि हमको पता है कि आ, जो हैज़ हैव है हमारे मैन हेल्पिंग वर्ब है, इनके बाद हमेशा परफेक्ट टेंस में थर्ड फॉर्म आएगी। तो इसको यहाँ पे हम थर्ड फॉर्म की तरह यूज़ कर रहे हैं, है ना, एडिशनल एक तरीके से, है ना। उसके अलावा मैन वर्ब में आप आईएनजी लगाएंगे जो ये कंटिन्यूटी को शो करेगा, ठीक है। तो subject plus has have plus negative के लिए नोट लगाएंगे बीन और हैज हैव के बीच में, एंड में नहीं लगाएंगे।
क्योंकि नोट जो होता है वो डायरेक्ट आपकी जो मेन हेल्पिंग वर्ब है उसके बाद लगता है। मेन हेल्पिंग वर्ब क्या है आपकी, हैज है, तो हैज हैव के बाद ही नोट या नेवर लगेगा, बीन के बाद नहीं लगेगा। कंफ्यूज नहीं होना, बहुत सारे बच्चे ऐसी गलतियाँ करते हैं। तो जी आपका main verb plus O N G हो गया और main verb plus I N G हो गया, ऑब्जेक्ट प्लस सिंस और फॉर और प्लस टाइम। एग्जाम्पल के तौर पर Radha has not been watching TV since three o'clock, Radha तीन बजे से टीवी नहीं देख रही है, ठीक है। इसके अलावा यदि हम इंट्रोगेटिव की बात करेंगे, नॉर्मल से स्ट्रक्चर होती है सिंपल इंट्रोगेटिव के लिए हेल्पिंग वर्ब बाहर आएगी। हेल्पिंग वर्ब मतलब क्या, हैज है, बीन नहीं, तो हैज है बाहर आया, हैज जो हमारी हेल्पिंग वर्ब होती है उसके डायरेक्ट बाद क्या आता है, सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट जब बाहर आ गया तो बचा क्या, बीन, बीन सब्जेक्ट के बाद आएगा, ठीक है। इसमें कंफ्यूजन नहीं, कुछ बच्चे करते ना has been have been subject, ऐसा नहीं करना, has subject plus been plus main verb plus I N G, बाकी की आगे की स्ट्रक्चर नॉर्मल रहेगी और आपका यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लग जाएगा, ठीक है जी। एग्जाम्पल के तौर पर have I been writing for two hours, subject change हो गया तो जैसे ही सी इट है तो हैज लग जाएगा। डबल इंट्रोगेटिव है तो आप डब्ल्यू एच वर्ड भी शुरू में लगाएंगे, why have you and what are you, what have you, है ना, इस प्रकार से। पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस की जब हम बात करेंगे, कुछ नहीं करना, हैज हैव की जगह हैड लगाना है, बाकी सारी बातें सेम रहेगी। हैज हैव की जगह हैड लगाना है, बाकी सारी चीज़ें सेम रहेगी, है ना। तो ये बात हुई। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर आप देखेंगे, they had been driving for second of December, मतलब दो दिसंबर से, they had been driving from second of December, दो दिसंबर से वो driving, sorry, they had been drawing, driving नहीं बेटे, sorry, they had been drawing from second of December, तो वे दो दिसंबर से ड्राइंग कर रहे हैं, अपना ड्राइंग का काम कर रहे हैं, ठीक है। अब सेकंड ऑफ दिसंबर हमको पता है, क्लियर है, दो दिसंबर दो दिसंबर को आता है, तो इसके लिए आप यहाँ पे सिंस और फोर का यूज कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। रीज़न क्या है कि यहाँ पर फोर का यूज़ उस सिचुएशन में होगा जब हमारे पास टाइम क्लियर नहीं होगा। सेकंड ऑफ दिसंबर क्लियर है तो फोर तो नहीं आएगा, सिंस आएगा। और यहाँ पर इजी करने के लिए, क्योंकि पास्ट में है तो पास्ट के लिए ना यहाँ पे सिंस यूज कर रहे हैं ना फोर यूज कर रहे हैं, डायरेक्टली आप क्या यूज कर रहे हैं, फ्रॉम। क्या यूज कर रहे हैं, from, from second of December, ठीक है। आप सिंस और फोर का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन पास्ट के लिए फ्रॉम ज़्यादा प्रेफरेबल होता है, ठीक है ना। फ्रॉम तब से कर रहे हो, तब से हो रहा है, ठीक है, दिस इज। चलिए जी, इसके बाद हम बात करते हैं निगेटिव की। जैसे हैज नॉट हैव नॉट था, ऐसे ही हैड नॉट हो जाएगा। इसके बाद इंट्रोगेटिव की बात करते हैं, हैड बाहर आ जाएगा, सब्जेक्ट और ये सारी चीज़ें आप समझ सकते हैं। थोड़ा सा पेशेंस रखेगा और आप समझ जाएंगे। इसके अंदर एक स्पेशल केस होता है कि जब हमारे पास दो टास्क होते हैं, शुरू में ही हमने बताया था कि पा, पास्ट परफेक्ट होता है, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में आ, यही रहेगा। पास्ट जो परफेक्ट होता है उसके अंदर दो केस होते हैं, उसको मैं एंड में बताऊंगा, ठीक है। वो बिल्कुल जिसको फ्लो है इसको डिस्टर्ब कर देगा तो मैं यहाँ पे नहीं उसको ऐड करूँगा, उसको मैं अलग से बताऊंगा, ठीक है। इसके बाद है जी हमारा future perfect continuous tense. Future perfect continuous में हेल्पिंग वर्ब भी चेंज करनी है, बाकी तो कुछ चेंज नहीं करना। जो चेंज करना है मैं उसको अभी बता रहा हूँ क्या करना है। तो सबसे पहले हमारी स्ट्रक्चर क्या बनेगी, subject plus will shall plus have plus been, ठीक है। क्यों मैं ये बोल रहा हूँ, बोल इसलिए रहा हूँ, विल शैल के बाद आप फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे, तो फर्स्ट फॉर्म के लिए आप हैज है, हाँ हैज तो नहीं लगेगा, हैव लगेगा, तो will have और शैल हैव हो जाएगा। उसके बाद परफेक्ट के लिए थर्ड फॉर्म लगाएंगे जो कि बीन होगा, कंटिन्यूअस के लिए आईएनजी लगाएंगे। मतलब हमको जो अपना रूल है वो तोड़ना नहीं है, ठीक है। तो हमारा नॉर्मल स्ट्रक्चर क्या बनी, सब्जेक्ट प्लस विल या shall plus have plus been plus main verb में आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट प्लस, यहाँ पर टाइम के लिए आप ना सिंस लगाएंगे, ना फॉर लगाएंगे, ना फ्रॉम लगाएंगे, बाई लगाएंगे, ठीक है। या आप यहाँ पे टिल भी लगा सकते हैं, या आप तब से कर रहा होगा, फोर ज़्यादा प्रेफरेबल रहेगा। फोर क्यों ज़्यादा प्रेफरेबल रहेगा, क्योंकि भविष्य के बारे में आप कुछ भी सर्टेन नहीं कह सकते, पक्का पक्का नहीं कह सकते। तो जब पक्का हमको क्लियरिटी नहीं होती टाइम के बारे में तो वहाँ पे फोर ज़्यादा सूटेबल होता है, तो आप फोर को यहाँ पे ज़्यादा प्रेफर करेंगे, ठीक है। चलिए जी, जैसे एग्जांपल है Seema will have been teaching her brother by ten o'clock या फोर टेन ओ क्लॉक, इस प्रकार से कर सकते हैं। अब यहाँ पर समझना है आपको निगेटिव सेंटेंस। तो निगेटिव सेंटेंस का मैंने आपको पहले ही बताया है कि क्या करना है। मेन हेल्पिंग वर्ब आपके विल और शैल है, इसके लिए आपको विल नॉट और शैल नॉट बनाना है। हैव और विल शैल के बीच में जो भी आप यूज़ कर रहे हो उस टाइम पे, तो विल नॉट हैव और शैल नॉट हैव बनेगा, बाकी सारी बातें सेम रहेगी, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे Seema will not have been watching her brother, teaching her brother by ten A M और फोर टेन ए एम, ठीक है। इस तरीके से बनाएंगे। इंटरोगेटिव के लिए आप डब्ल्यू एच वर्ड वाले सेंटेंसेस के लिए हेल्पिंग वर्ब बाहर आती ही आती है इंटरोगेटिव में, डब्ल्यू एच वर्ड स्टार्टिंग में लगा देंगे और यहाँ पर ये बात खत्म हो जाएगी। अब मुझे जो आपको सेकंड बात बतानी थी जो कि पास्ट परफेक्ट से संबंधित थी। पास्ट परफेक्ट से संबंधित बात ये थी कि कई बार हमारे पास दो सेंटेंस हो जाते हैं जो कि डायरेक्ट पास्ट टू पास्ट होते हैं, मतलब आ, पास्ट के ही दोनों होते हैं सेंटेंस, लेकिन उसमें कंटिन्यूटी रहती है। एक ही सेंटेंस में दो सेंटेंस आ जाते हैं पास्ट के। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर मैंने यहाँ पे लिख, मैं बोल रहा हूँ जैसे कि जैसे आ, राम के आने से पहले, देखें ना, राम के आने से पहले सोहन सो गया था। तो राम और सोहन है यहाँ पे, तो राम के आने से पहले राम आया था और सोहन सोया था, याद रखेगा। और यहाँ पे पहले की बात हो रही है, पहले मतलब बिफोर, तो राम के आने से पहले सोहन सो गया था। अब यहाँ पे ये समझना है कि पहले काम कौन सा हुआ, बाद में काम कौन सा हुआ। तो राम के आने से पहले, तो इसका मतलब राम बाद में आया होगा और सोहन सो गया था, सोहन पहले ही सो गया था। तो हमको ये बता समझना है कि पहले काम कौन सा हुआ और बाद में काम कौन सा हुआ। पहले जो काम होगा वो पास्ट परफेक्ट में बनेगा, उसके बाद जो काम होगा वो पास्ट इंडेफिनिट में बनेगा। इस बात को समझिएगा। पास्ट ऑफ पास्ट का मतलब होता है जो काम पहले हुआ वो पास्ट परफेक्ट, जो काम उसके बाद हुआ that is past indefinite, simple past, इसको समझिएगा। तो यहाँ पे क्या बना, राम आने से पहले सोहन सो गया था, तो सोहन से बनेगा sentence, Sohan had slept, third form बन जाएगी सोहन हैड स्लेप्ट। अब किससे पहले, before Ram, before, one second, before Ram, before के बाद आया राम, और आने से पहले पास्ट टेंस के लिए क्या लगेंगे, सेकंड फॉर्म केम। समझ में, हैड के साथ थर्ड फॉर्म और सिंपल पास्ट में सेकंड फॉर्म। ये आई थिंक आप समझ चुके होंगे, ठीक है। यदि ये बाद में होता, जैसे कि मान लो कि सेंटेंस बोल रहा है कि राम के आने के बाद सोहन सोया था, तो राम पहले आ गया था और सोहन बाद में सोया था, तो फिर सेंटेंस कहाँ से शुरू होगा, Ram, Ram had come, come came come, किसके, आफ्टर, बाद में बोला आफ्टर सोहन क्या, स्लैप, स्लीप स्लैप, ठीक है जी। तो इस तरीके से आप बनाएंगे। ये आपका सेकंड केस था। यदि किसी को डाउट है, क्वेश्चन है, कुछ भी आप कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए यदि आपको अच्छा लगता है तो। आ, मुझे भी अच्छा लगता है यदि आप लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आप कीजिएगा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगला टॉपिक रहेगा आपका पैसिव वॉइस। आप देख रहे होंगे यहाँ पे स्क्रीन में, दैट इज पैसिव वॉइस। मिलते हैं, थैंक यू वेरी मच।